Hello friend, welcome to Rekha creation. Friend, आज का हमारा वीडियो है हम picco machine में सुई किस तरह से लगाते हैं। फ्रेंड, ज़्यादातर अगर हम मशीनों में, चाहे वो साधारण मशीन हो या picco machine हो, अगर हम नीडल्स गलत तरीक़ा से लगाएंगे तो हमारा स्टिचिंग में बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। आइए इस वीडियो में हम जानेंगे सुई हम किस तरीक़ा से picco machine में लगाएंगे। फ्रेंड, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं वीडियो की शुरुआत करती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमें SUBSCRIBE करें, उसके बगल में एक नोटिफिकेशन बेल है, उसे आप क्लिक क्लिक करें ताकि मैं जब भी अपना नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। फ्रेंड, जैसे आप देख रहे हैं, ये देखिए मशीन में हमने सुई निकाल लिया है। ये मैं आपको आज लगा के दिखाऊंगी। सबसे पहले देखिए देखिए फ्रेंड, ये नीडल्स है, ये चपटा भाग है, इसे हम आगे रखेंगे और ये जो रखीरा वाला भाग है इसे हम मशीन के जस्ट पीछे रखेंगे इस तरह से। देखिए, तो हम इसे मशीन में इस तरह से सेट करेंगे। आप देख रहे हैं, इसे हम इस तरह से सेट करेंगे। ये हमारा आगे होना चाहिए और जो धारी सा भाग है फ्रेंड, वो हमें मशीन के पीछे रखना है। तो सेट कर देंगे। देखिए इस तरह से आप देख रहे हैं। अब हम पेचकस की सहायता से इसके नट को टाइट कर देंगे। फ्रेंड, मैं आपको थ्रेड लगा के दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से हम थ्रेड को लगाएंगे। देखिए हमने थ्रेड लगा लिया है। फ्रेंड, अब जो हमारा बॉबिल केस में धागा है उसे मैं निकाल के दिखाती हूँ। फ्रेंड, इसे भी साधारण मशीन में जैसे हम बॉबिल केस से धागा निकालते हैं, ठीक इसी तरह से निकालना है। देखिए फ्रेंड, ये बहुत आसानी से बाहर आ चुका है। फ्रेंड, मैं आपको इसमें पीको वाला स्टिच करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से आप इसमें कपड़े को फंसाएं और चाप को नीचे गिरा दें। उसके बाद फ्रेंड देखिए इस तरह से आप स्टिच इस तरह से हम कट लगा देंगे। फ्रेंड देख रहे हैं हमारा स्टिच बहुत ही बहुत ही खूबसूरत तरीक़ा से हुआ है। फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, LIKE करें, SUBSCRIBE करें, ज़्यादा से ज़्यादा SHARE करें। Thank you.